नमस्ते चात्रो, मैं जेवियन कवीता शर्मा, Faculty of Education Methodology चात्रो, आज हम अभिज्यान शाकुंतलम के बारे में अध्यन करेंगे अभिज्यान शाकुंतलम महा कविकालिदास का विश्व विख्यात नाटक है जिसका अनुवात प्राय सभी विदेशी भाशाओं में हो चुका है इसमें राज़ दुश्यन्त तथा शाकुंतला के प्रणे विवाह विरय प्रत्याख्यान तथा पुन्रमिलन का एक सुन्दर कहानी है पोराणी कथा में दुश्यन्त की आकाश्वाने द्वारव बोध होता है पर इस नाटक में कवी ने मुद्री का द्वारव इसना बोध कराया है इसकी नाटकी येता इसके सुन्दर कथोपकन इसकी काव्य सोंदिरे से भरी उपमाएं और इस्तान इस्तान पर प्रियुक्त होती हुई समायोजित सुक्तियां हैं और इन सब से बढ़कर विविद प्रसंगों की द्वय न्यात्मक्ता इतनी अद्वुध है कि इन द्रश्टियों से देखने पर संस्कृत के अन्य नाटक अभिज्यान शाकुंतल से टक्कर नहीं ले सकते फिर अन्य भाशाओं का तो कहना ही क्या तो यह सबसे ज़्यादा अच्छा है यह संपोर्ण प्रस्टिया इसके कुछ अनुभाग हिंदी के अतिरिक्त अन्य भाशाओं में भी लिखे गए हैं आप इनका अनुवाद करके इसका धिन कर सकते हैं शाकुंतला द्वारा दिशन्त की पत्नी थी जो भारत के सुप्रसिद राजा भरत की माता मेंका अपसरा की कन्या थी भारत में लिखा है शाकुंतला का जनम मेंका अपसरा के गर्ब से हुआ था जो इस वनकु में छोड़ कर चली गई वन में शंकुतो पक्षियों आदी ने हिंसक पश्वों से इसकी रक्षा के थी इसी से इसका नाम शाकुंतला पड़ा वन में से इसे कन्वे रिशी उठा ले गए और अपने आश्रम में रख कर कन्या के समान पाला एक बार राजा दुशंत ने अपने साथ कुछ सेनिकों को लेकर शिकार खेलने निकले गूंते फिरते कन्वे रिशी के आश्रम में पहुंचे रिशी उस समय वहां उपसित नहीं थे इससे यूदी शकुंतला ने ही राजा दुशंत का आदिते सतकार किया उसी अफसर पर दोनों में प्रेम और फिर गंदर विवा हो गया कुछ दिनों बाद दुशंत वहां से अपने राज्ये को चले गया कन्वे मुनी जब लोट कर आए तब यह जानकर बहुत प्रसन हुए कन्व मुनी जब लोट कर आये तब यह जानकर बहुत प्रसन हुए शकुंतला का विवा तुशन से हो गया शकुंतला उस समय गर्वती हो चुकी थी समय पाकर उसकी गर्व से बहुती बल्वान तेजस्वी पुत्र उत्पन हुआ जिसका नाम भरत रखा गया कहते हैं भारत नाम भरत के नाम पर ही पड़ा कुछ दिनों बाद शकुंतला अपने पुत्र को लेकर दुश्यंत के दर्बार में पहुँची परन्तु शकुंतला को बीच में दुर्वासर इशी का शाप मिल ला चुका था राजा ने इसे बिलकुल नहीं पैचाना इस पश्ट कह दिया नै की तो मैं तुम्हें जानता हूँ नै तुम्हें अपना आश्रे दे सकता हूँ परन्तु इसे आउसर पर एक आकाश वानी हुई जिससे राजा को विदित हुआ कि यह मेरी पतनी है और यह पुत्र भी मेरा ही है उन्हें कानवे उनी के आश्रम में सब बातिस्मन हो आई उन्होंने शकूंतला को अपनी प्रधानता रानी बना कर अपनी यहां रख लिया अभी जान शकूंतला में अनेक मारमिक परसंगों का उलेख किया गया है एक समय जब दूश्यं और शकूंतला का प्रधम मिलन हुआ होता है दूसरा उस समय जब कानवे शकूंतला को अपने आश्रम में से पति ग्रह के लिए विदा करते हैं उस समय तो स्वयम रिषी कहते हैं मेरे जैसे रिषी को अपनी पालिता कर निया में यह मो है तो जिनकी औरस पुत्रियां पती ग्रह के लिए विदा होती है उस समय उनकी क्या इस्तिती होती होगी तीसरा प्रसंग है शकुंतला का दुश्यन्त की सभा में उपस्तित होना दुश्यन्त को उसको पहचानने से इनकार करना चोस्था प्रसंग है उस समय का जब मच्वारी को प्राप्त दुश्यन्त की नाम वाली अंगुठी उसको दिखाई जाती है तथा पांच्वा प्रसंग मारीची महर्शी के आश्रम दुश्यन्त शकुंतला के इस्मर्ण दिलाना धन्यवाद कल हम इससे आगे की वीडियो का अध्यन करेंगे